सो हेलो ट्रेडर, कैसे हैं आप सभी? आज की वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाली है। मैं आपको बता देता हूं कि आज की वीडियो में जो आपको सीखने को मिलेगा ना, वो शायद आपने अब तक कहीं पर या ना सीखा हो, और मैंने भी इससे पहले वो सिखाया नहीं है। प्रैक्टिकल मतलब कि आपको लाइव दिखाऊंगा मैं चार्ट पर कि किस तरीके से आप इस Strategy का यूज़ करके बड़ी आसानी से Entry और Exit कर सकते हैं, बहुत बड़ी आसानी से। अगर आपने ये वीडियो देख ली ना, मैं 100% गारंटी लेता हूं कि आप बहुत कुछ सीखने वाले हैं, क्योंकि आपके सामने अभी तक ऐसी कोई वीडियो आई नहीं है, इतना मुझे पता है। एंड बेसिकली मुझे ये वीडियो बनानी पड़ रही है क्योंकि आप काफ़ी गलतियां कर रहे हैं, Entry में गलती करते हैं, Exit कब करना होता है, Entry कब करनी होती है, ये सारी चीज़ें आपको नहीं पता है। लेकिन ये वीडियो अगर आपके सामने अब आ गई है तो बड़ी किस्मत से आई है आपके सामने वीडियो, तो इसलिए कंप्लीट देखिएगा। एंड कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट करिएगा। और लास्ट में मैं आपको ये भी बताने वाला हूँ कि कैसे आप Angel One एप्लीकेशन से पैसे कमा सकते हैं और वो कितने कमा सकते हैं, वो भी बिल्कुल फ्री में। इन्वेस्टिंग, ट्रेडिंग, इस इनसे तो आप कमा सकते हैं, लेकिन एक और तरीका है जो कि शायद आपको पता भी होगा, मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। और बीच में काफ़ी ऐसी चीज़ें बताने वाला हूं जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंफॉर्मेटिव होने वाली है। तो सबसे पहले हमारा देखो क्वेश्चन ये होता है कि भाई सही Entry और Exit कैसे करते हैं। ये बात अगर हमें पता चल जाए तो कितनी अच्छी बात है, हम अच्छी तरीके से सही Entry और Exit कर सकते हैं और बड़े अच्छे तरीके से Profit जनरेट कर सकते हैं अपना। देखो 100% तो कुछ सही नहीं होता, हाँ, लेकिन हाँ 60 से 70% या फिर ज़्यादा से ज़्यादा जैसे आप सीखते जाओगे ना, क्योंकि आ, आ, आपकी जो भी है ऑब्जर्व करने की जो भी है कैपेबिलिटी वो बढ़ती जाएगी। फिर आप चार्ट को देखकर कहाँ पर Entry लेना है, कहाँ पर Exit करना है, सारी चीज़ आप बड़ी आसानी से काफ़ी मतलब कम समय में आप फिर वो कर पाओगे कि एक्शन मुझे कब लेना है Entry और Exit का। सो, सबसे पहले अगर आप बैंक निफ्टी में ट्रेडिंग करते हो या फिर निफ्टी में ट्रेडिंग करते हो, दोनों इंडेक्स में, हम दोनों इंडेक्स की बात करने वाले हैं कि इन दोनों इंडेक्स में अगर आप ट्रेडिंग करते हो तो इनमें आप कैसे सही Entry ले सकते हो। हम, हम जो भी है स्टॉक की मदद लेने वाले हैं। सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए निफ्टी बैंक निफ्टी किसके वेटेज से चलती है, आखिरकार ये ऊपर कैसे जाती है और नीचे कैसे जाती है। वो बात अलग है कि इसको ऑपरेटर जो भी है हैंडल करता है, लेकिन सारा का सारा इसे ऑपरेटर हैंडल नहीं कर पाएगा। जैसे कि बैंक निफ्टी को भाई वो तो चाहता है कि मैं बैंक निफ्टी को उठाऊं ही ना, पूरा का पूरा घेर दूं, आज के दिन 1000 पॉइंट घेर दूं, ऐसा हो सकता है? ऐसा देखो नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि बैंक निफ्टी और निफ्टी के अंदर काफ़ी ऐसी कंपनियां हैं जिनके वजह से बैंक निफ्टी या फिर निफ्टी ये इंडेक्स है, ये अपने आप को जो भी है कभी ऊपर ले जाते हैं कभी नीचे ले जाते हैं। वो शेयर की एक्टिविटी के थ्रू होता है। थोड़ा बहुत ऑपरेटर भी कर देते हैं घपला, लेकिन 100% ऑपरेटर बैंक निफ्टी निफ्टी को नहीं हिला पाएंगे 100%। थोड़ा बहुत वो पैसे के ज़्यादा होने के कारण वो थोड़ा बहुत कर सकते हैं सेलिंग बाइंग जो भी है, लेकिन ज़्यादातर आपने देखा होगा कि बैंक निफ्टी ऊपर ही जाती है, नीचे तो एक दो दिन आती है लेकिन जाना तो ऊपर ही है।
तो वो किसकी वजह से बैंक निफ्टी ऊपर जा रही है ये आपको पता होना चाहिए। एंड ये आपको पता चल जाए तो आप उस चीज़ को पकड़िएगा, बैंक निफ्टी को तो बाद में पकड़िएगा, उस चीज़ को एनालिसिस करिएगा जिस चीज़ से बैंक निफ्टी निफ्टी चलती है, तो उसके बारे में बात करेंगे और चार्ट पर आपको लाइव दिखाऊंगा अच्छे तरीके से चार्ट को किस तरीके से Entry और Exit करना है। अब सबसे पहले हम बात करते हैं बैंक निफ्टी। बैंक निफ्टी पर मैं जैसे ही ओपन करता हूँ तो यहाँ पर हमारे सामने बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन होने से पहले हमारे पास काफ़ी ज़्यादा कंपनियां दिखती हैं। अब ये कंपनियां क्या है, ये कंपनियां वो कंपनियां हैं जिनके थ्रू बैंक निफ्टी अपने आप को चलाता है। यानी जैसा ये कंपनी, जैसा ये स्टॉक है, बैंक निफ्टी में टोटल 12 कंपनियां लिस्टेड है। बैंक निफ्टी इंडेक्स है ना, उसमें 12 कंपनियां जुड़ी हुई हैं और 12 कंपनियों का अलग अलग वेटेज है। वेटेज किसे कहते हैं, मतलब उस कंपनी का कितना उस इंडेक्स में महत्व है, कितना उसका जो भी है महत्व है कि कितनी कैपेबिलिटी है उसमें कि वो उस इंडेक्स को जो भी है ऊपर ले जा सकती है या नीचे ले जा सकती है। इसे ही हम बेसिकली वेटेज कहते हैं, कितना महत्व उस कंपनी का इंडेक्स में है। बैंक निफ्टी का सबसे ज़्यादा वेटेज किस कंपनी में है, HDFC bank, and second है आईसीआईसीआई बैंक, और इससे जो लास्ट में एक और बताऊंगा मैं एसबीआई बैंक। ये तीनों बैंक जो भी है इनका वेटेज काफ़ी ज़्यादा है। एचडीएफसी बैंक का वेटेज 25% है, एंड जो आईसीआईसीआई बैंक है उसका भी 25% वेटेज है। और जो ये छोटे मोटे बैंक है ना, इनका किसी का 8 है, किसी का 10 है, किसी का 12 है। लेकिन ज़्यादा हमारे लिए जो भी इंफॉर्मेटिव जो एनालिसिस करने योग्य है वो एचडीएफसी बैंक है, और सेकंड मैं बोलूँगा आईसीआईसीआई बैंक। और अगर आप थर्ड भी करना चाहते हो ज़्यादा एक्यूरेसी के लिए तो वो हो गया एसबीआई बैंक। लेकिन एसबीआई बैंक के पास आप न, मत जाओ, दो ही बैंक को आपको एनालिसिस करना है। आपने एचडीएफसी बैंक को एनालिसिस कर लिया और आईसीआईसीआई बैंक को एनालिसिस कर लिया तो समझ लो आप अच्छे तरीके से Entry ले पाओगे। अब ये कैसे होता है, मैं ऐसे ही करता हूँ, शायद आपको पता होगा, आप मेरे वीडियो देखते होंगे। तो मैं एचडीएफसी बैंक के चार्ट को ओपन करता हूँ एंड उसके बाद ही मैं बैंक निफ्टी के चार्ट को ओपन करता हूँ, दोनों को साथ में मैं रीड करता हूँ। अगर हमारा जो भी एक्यूरेसी हमें बढ़ानी है Entry और Exit में कि कब डाउन ट्रेंड आने वाला है या फिर कब मार्केट नीचे जाने वाली है, तो एचडीएफसी बैंक आपको पहले ही बता देगा और आईसीआईसीआई बैंक भी आपको, ये दोनों मिलते जुलते हैं थोड़ा बहुत, थोड़ी बहुत देखो 100% आपको सही नहीं दिखेगा कि ये कैंडल ऐसी बन रही है तो एचडीएफसी बैंक में भी ऐसी ही बननी चाहिए ना, हाँ, लेकिन थोड़ी सी आपको मिल जाएगी हिंट कि हाँ भाई एचडीएफसी बैंक अगर नीचे आ रहा है तो भाई बैंक निफ्टी के भी नीचे आने के चांसेस है, तो उस कंडीशन में आप अपनी Entry को Exit कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर आपको बाइंग करनी है तो एचडीएफसी बैंक भी आपको कंफर्मेशन देता है, है ना। इसी तरीके से आपको एचडीएफसी बैंक और आईसीआईसीआई बैंक और एसबीआई जो भी है ये बैंक वगैरह है, इनको एनालिसिस करना है। टोटल 12 बैंक होते हैं बैंक निफ्टी में, ये आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पर अभी मैं एचडीएफसी बैंक को ओपन कर लेता हूँ क्योंकि एचडीएफसी बैंक का चार्ट भी तो हमें देखना है ना। यहाँ पर मैं आपको लाइव दिखाने वाला हूँ, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर हम इसको ये वॉल्यूम वगैरह को हटा लेते हैं और यहाँ पर जो अभी कैंडल बनी है ना उसको हम 15 मिनट कर लेते हैं ताकि अच्छा सा हमें दिखे। ये 15 मिनट मैंने कर लिया है कैंडल के जो भी है लेंथ को। ये जो भी अभी यह चार्ट आपको दिख रहा है 15 मिनट का चार्ट है और मैं यहाँ पर बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन कर लेता हूँ। एंड ये मैंने यहाँ पर एक मिनट रुकना, ये रिलायंस का है।
ये मैंने बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन कर लिया है यहाँ पर। अब यहाँ पर देखो बैंक निफ्टी का चार्ट आप देख रहे हो और यहाँ पर आपको एचडीएफसी बैंक का चार्ट दिखेगा। अब इन दोनों में फ़र्क तो है, काफ़ी फ़र्क है, लेकिन अगर आप सही तरीके से ऑब्जर्व करोगे ना कैंडल को सही तरीके से, बैंक निफ्टी, अगर बैंक निफ्टी में कोई फेक मूव होगा, ऑपरेटर की कोई चाल होगी, तो आपको दिख जाएगा। एचडीएफसी बैंक के चार्ट को अगर आप इसके साथ एनालिसिस करोगे, साथ में अगर देखते रहोगे ना, तो आपको फेक मूव का पता चल जाएगा कि क्या हो रहा है अभी, कहाँ पर Entry आ रही है। अब देखो हम यहाँ पर अगर हम, हम देखते हैं तो यहाँ पर दो तारीख को मार्केट ओपन होती है एंड मैं सॉरी एचडीएफसी बैंक की बात कर रहा हूँ। यहाँ पर एचडीएफसी बैंक यहाँ पर ओपन होता है और अच्छे तरीके से ऊपर जाता है, लेकिन हमें यहाँ पर देखने को मिलता है कि जो बैंक निफ्टी है ना वो गैप डाउन ओपन होती है और बैंक निफ्टी भी अपनी फर्स्ट कैंडल यहाँ पर दो तारीख को एक ग्रीन कैंडल बनाती है। ग्रीन कैंडल बनाने के बाद बैंक निफ्टी क्या करती है, बैंक निफ्टी यहाँ पर नीचे की तरफ आती है। लेकिन मुझे आप ये बताइए कि बैंक निफ्टी प्रॉपर नीचे आई है? बिल्कुल नहीं आई है। और यहाँ पर ये जो कैंडल है ये पंद्रह मिनट की है, पंद्रह पंद्रह तीस पंद्रह पैंतालीस, यानी जो तीसरी कैंडल है वो पैंतालीस पर बनी है, मतलब कि नौ बज के पैंतालीस मिनट पर उसकी क्लोजिंग हो चुकी है। और यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो यहाँ पर अगर पंद्रह तीस पंद्रह पैंतालीस, अब पैंतालीस वाली देखो यहाँ पर है, ये यहाँ पर सेकंड कैंडल ऊपर जा रही थी, लेकिन यहाँ पर ये बैंक निफ्टी की सेकंड कैंडल नीचे की तरफ आ रही थी, लेकिन प्रॉपर नीचे की तरफ नहीं आ रही थी। अगर आपको इसमें रेड कैंडल दिख रही है और इसमें आपको ग्रीन कैंडल दिख रही है तो आपको देखो कंफर्म कंफर्म हो जाना है कि हाँ भाई मार्केट के ऊपर जाने के चांसेस थोड़े से ज़्यादा है, ना कि नीचे जाने के। तो सबसे पहले आपको यहाँ पर पुट में Entry नहीं लेनी है, क्योंकि आपको एचडीएफसी बैंक दिख रहा है कि एचडीएफसी बैंक में कोई अभी नेगेटिव कैंडल नहीं है और एचडीएफसी बैंक जो सेकंड कैंडल है वो ऊपर की तरफ बना रहा है, आप खुद भी देख सकते हो। तो भला यहाँ पर हम पुट में Entry कैसे ले सकते हैं, मानते हो? यहाँ पर मैंने कल गलती कर दी थी, मैं ट्रैप हो गया था। एक्चुअली एचडीएफसी बैंक को मैं नहीं देख, देख रहा था, इसी कारण से ये मेरे साथ हो गया, नहीं तो होता नहीं, वो मैं ट्रैप नहीं होता, क्योंकि यहाँ पर मैंने पुट में Entry बनाई थी शायद मेरे हिसाब से। फिन निफ्टी की मैं बात कर रहा हूँ, फिन निफ्टी बैंक निफ्टी थोड़ा सा मतलब सेम ही है, समझ रहे हो ना आप। तो यहाँ पर अगर ये नीचे की तरफ आ रहा है और बैंक निफ्टी ऊपर की, सॉरी एचडीएफसी बैंक ऊपर की तरफ जा रहा है, तो यहाँ पर आपकी पुट में Entry बनती ही नहीं है। सिंपल, इतना आपको पता चल गया कि कब Entry लेनी है, कब Exit करना है, सिंपल। अब यहाँ पर एचडीएफसी बैंक में जो, जो तीसरी कैंडल बनी है ना, ये, ये वाली बनी है और इसमें तीसरी कैंडल ये वाली बनी है, एचडीएफसी बैंक में कैंडल ये वाली बनी है। तो मान लेता हूँ मैं ये एक नेगेटिव कैंडल है, लेकिन नेगेटिव कैंडल के बाद एक कैंडल की क्लोजिंग होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, रेजिस्टेंस भी है मान लेता हूँ। लेकिन अगर हमें एचडीएफसी बैंक में सेकंड कैंडल दिख रही है कि भाई इसके नीचे कैंडल की क्लोजिंग नहीं हुई है, नहीं हुई है ना, तो यहाँ पर अपनी Entry कैसे हो सकती है? नहीं हो सकती है, क्योंकि ये वाली कैंडल, इस कैंडल अगर ये नेगेटिव कैंडल है तो इस कैंडल की विक के नीचे मार्केट के जो कैंडल की क्लोजिंग होनी चाहिए थी, तभी हमारी Entry बनती है। और यहाँ पर आप देख सकते हो जो बैंक निफ्टी में जो फोर कैंडल है और इसमें one two three four, four candle इसमें ग्रीन बनी है और बैंक निफ्टी में भी ग्रीन कैंडल बनी है।
तो अभी मुझे कंफर्मेशन कहाँ पर मिली है, मिल रही है कि मार्केट ऊपर जाएगा। मुझे बैंक निफ्टी में भी कंफर्मेशन अभी नहीं मिल रही है और एचडीएफसी बैंक मुझे दिखा रहा है जो कैंडल बनी है नेगेटिव कैंडल है, अभी भी हमारी Entry नहीं बनती है। अब अब उसके बाद क्या होता है कि एचडीएफसी बैंक फिर से एक रेड कैंडल बनाता है और इस ग्रीन कैंडल के नीचे कैंडल की क्लोजिंग कर देता है, लेकिन लेकिन इस जो पहली वाली नेगेटिव कैंडल बनी थी ना, इसके कैंडल के नीचे क्लोजिंग नहीं होती है, तो अपनी Entry यहाँ पर पुट में नहीं बनती है। और यहाँ पर जो ये कैंडल बनी है पांचवी फाइव कैंडल, वो इस तरीके की बनी है, अभी भी हमारी Entry नहीं होती है। लेकिन एक और मैं आपको बात बता देता हूँ, जैसे ही एचडीएफसी बैंक इन कैंडल के जो बॉडी है उनके ऊपर कैंडल की क्लोजिंग करता है, यहाँ पर देखो, यहाँ पर तो हमारे यहाँ पर एक्यूरेसी बढ़ जाती है ट्रेड करने की, यहाँ पर हम अपनी Entry ले सकते हैं, क्योंकि जो ये तीनों कैंडल बनी थी ना नेगेटिव कैंडल, इनकी बॉडी के ऊपर इस कैंडल की क्लोजिंग हो चुकी है और ये प्रॉपर एक स्विंग का काम करेगा। यहाँ पर आप स्टॉप लॉस डालकर कहाँ पर, जैसे कि अब ये वाली कैंडल बनना चालू हो गई है, यहाँ पर आपका स्टॉप लॉस होगा स्विंग के नीचे, स्विंग के नीचे यानी इक्यावन हज़ार दो सौ पर आपका स्टॉप लॉस होगा और आपका टारगेट होगा यहाँ तक का। यहाँ तक का क्यों? क्योंकि रेसिस्टेंस यहीं पर है, क्लोजिंग कल की यहीं पर है, यहाँ तक का आपका टारगेट होगा। क्यों होगा यहाँ पर यहाँ तक का टारगेट? क्योंकि अगर मुझे ऊपर मार्केट जाएगी स्विंग बनाकर तो मुझे जो खुला रास्ता दिख रहा है, यानी पहला रेसिस्टेंस हमारे लिए जो काम करेगा वो यहाँ पर यही वाला करेगा, क्योंकि यहीं पर कैंडल की कल की क्लोजिंग है और यहीं पर टाइम बिताया है मार्केट ने, कल की क्लोजिंग भी है और यहाँ पर और यहाँ पर उसके बाद मार्केट ने यहाँ से रेसिस्टेंस लिया है। अब देखो मार्केट ऊपर की तरफ गया है और एचडीएफसी बैंक भी ऊपर की तरफ यहाँ पर गया है। अब अपनी Exit कहाँ पर करना है, Exit आपको दो तरीके से आपको हिंट मिल जाएगा। Exit आपको एचडीएफसी बैंक से भी देख कर करना है, क्यों? क्योंकि जो ये कैंडल लगातार बन रही है ना, ये यही संकेत देती है कि मार्केट इससे ऊपर नहीं जा पाएगा और हर कैंडल एक कैंडल के नीचे क्लोजिंग होती जा रही है। और जो ये फर्स्ट कैंडल, ये वाली जो ग्रीन कैंडल बनी है ना, इनके नीचे मार्केट जाते ही आपकी यहाँ पर Exit हो जाता है। और आपको दिख भी रहा होगा कि भाई साहब यहाँ पर रेसिस्टेंस है, इतना तो आपको पता ही होगा ना कि मुझे कब Exit करना है, क्योंकि सामने रेसिस्टेंस हमारे। So simple HDFC bank को इसी तरीके से देखकर ट्रेड करना है। अब मान के चलो जो ये मूव आया यहाँ पर नीचे की तरफ से, ये एकदम मार्केट ऊपर की तरफ गई है, तो इसको हम कैसे पकड़ सकते हैं? ये देखो, हम एचडीएफसी बैंक को देखकर पकड़ सकते हैं। अब यहाँ पर अगर मैं आपको दिखाऊं तो ये जो कैंडल बनी थी, ये वाली, ये ग्रीन कैंडल, ये मैं देखता हूँ कितने बजे बनी थी, टाइम देखता हूँ इसका। बेसिकली इसका जो टाइम है वो टाइम है बारह बज के पैंतालीस मिनट। यहाँ पर आप देख सकते हो बारह बज के पैंतालीस मिनट पर बनना ये चालू हो गई थी, मतलब इसकी क्लोजिंग यहाँ पर बारह बज के पैंतालीस मिनट पर हो गई थी इस कैंडल की क्लोजिंग। एंड उसके बाद अच्छा खासा मार्केट ऊपर गया है बारह बज के पैंतालीस मिनट पर। अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो यहाँ पर बारह बज के पैंतालीस मिनट पर कौन सी कैंडल बनी है, एक मिनट मैं स्क्रॉल करता हूँ। बारह बज के पैंतालीस मिनट पर ये देखो, ये वाली जो कैंडल बन रही है बारह बज के तीस मिनट पर, तो ये वाली बारह बज के पैंतालीस मिनट पर कैंडल बन रही है। जो सेकंड ग्रीन कैंडल है ना, वो ही बन रही है बारह बज के पैंतालीस मिनट पर, किसमें, बैंक निफ्टी में। तो यहाँ पर आपको सफा दिख रहा है कि बारह बज के पैंतालीस मिनट पर एक ग्रीन कैंडल बनी है अच्छी खासी, और इसने इस कैंडल को बिल्कुल इस कैंडल से ऊपर कैंडल की क्लोजिंग की है। और सेम आपको यहाँ पर भी दिख रहा है कि बढ़िया एकदम स्पॉट पर एक हैमर टाइप की उल्टा हैमर कैंडल बना है एच डी एफ सी बैंक में, तो यहाँ पर आपकी Entry कैसे नहीं बन सकती है, बिल्कुल बन सकती है, क्योंकि यहाँ पर भी आपको सिग्नल मिल रहा है और यहाँ पर भी आपको सिग्नल मिल रहा है, क्योंकि इसने इस लेवल का सपोर्ट लिया है, इस लेवल का देखो, इस, इस लेवल का सपोर्ट लिया है और ले जाने के बाद ऊपर के ऊपर यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर आपकी Entry होती है और यहाँ पर आपकी Exit आपको करना पड़ेगा। स्कैल्पिंग कितनी अच्छे तरीके से हो सकती है, इन द मनी में 40-50 पॉइंट आराम से यहाँ पर मिल सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो लगभग 400 से लेकर मार्केट गई थी 550, मतलब कि 150 पॉइंट की मूवमेंट। 40-50 पॉइंट नहीं मिलेंगे, बिल्कुल मिलेंगे। तो यहाँ पर आपकी Entry देखो कितनी अच्छी होती है। अब आपको पुट में कैसे Entry मिलेगी, Exit कब करना है, Exit तो आपको दिख रहा है कि कब करना है, रेसिस्टेंस पर ही तो Exit करोगे, तो रेसिस्टेंस कहाँ पर है, ये वाला रेसिस्टेंस है। सिंपल, मार्केट देखो ऊपर जाने दो, आपको पहले रेसिस्टेंस पर सेल कर देना है Profit अगर चाहते हो तो, वरना आपको एक काम करना है, ऐसे लगा देना है, ऐसे ट्रेल करते जाना है, ठीक है ना। ये सिचुएशन बढ़िया है एकदम। और यहाँ पर देख सकते हो, अब देखो आपको जो भी है सेलिंग की पोजीशन अगर आपको बनानी है तो वो कैसे बनानी है। सर पहले तो आपको ये दिख जाएगा कि रेसिस्टेंस पर कोई नेगेटिव कैंडल है, बिल्कुल अगर यहाँ पर नेगेटिव कैंडल बनती है तो एक तो आपको हिंट यहाँ पर मिल गया। सेकंड, HDFC bank में कोई नेगेटिव कैंडल यहाँ पर दिख रही है, बिल्कुल दिख रही है, ये वाली नेगेटिव कैंडल बनी थी, देखो बनी थी ना, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार, चार कैंडल ग्रीन बनी है बैंक निफ्टी में और चार ही कैंडल ग्रीन HDFC bank में बनी है, सिंपल। अब पांचवी कैंडल ये वाली बनी थी, दोनों साथ ही चलेंगी कैंडल, लेकिन यहाँ पर ये वाली कैंडल की क्लोजिंग हो गई और यहाँ पर इस, इस वाली कैंडल की क्लोजिंग हो गई। तो HDFC bank नीचे आएगा ना तो हिम्मत नहीं है बैंक निफ्टी की कि वो ऊपर चला जाए, समझ रहे हो ना आप। HDFC bank नीचे की तरफ आएगा, इस कैंडल बनने के बाद नेगेटिव कैंडल है, अच्छी खासी एकदम सेलर मुझे दिख रहे हैं, तो यहाँ पर मार्केट देख सकते हो अच्छा खासा यहाँ पर हमें Profit हुआ है, सपोर्ट यहीं पर है। इस कैंडल में देखो ये 15 मिनट की कैंडल है, यहाँ पर आपको पॉइंट ऐसा लग रहा होगा कि यार कितनी सी नीचे आई है, अरे भाई यहाँ पर देखोगे ना आप, बहुत अच्छे तरीके से नीचे आई। यहाँ पर देखो ये तो HDFC bank है, ये तो HDFC bank है, यहाँ पर बैंक निफ्टी को देखो कितना अच्छा मूव हमें नीचे की तरफ मिला है और एम पैटर्न भी है ये तो, ठीक है ना। तो इस तरीके से आप कर सकते हो भाई साहब अच्छे तरीके से। ऐसी Strategy भाई साहब लोग पेड कोर्स में देते हैं इस तरीके की अगर आप जाओगे तो, लेकिन अगर आपको ये चीज़ मिल रही है ना तो प्लीज़ इन पर काम करिएगा। बैक टेस्ट की जगह बैक टेस्ट में देखना कि कितना मज़ा आता है, बिल्कुल आपको रिजल्ट मिलेगा भाई। मुझे तो मिलता, मैं करता हूँ तभी आपको बताता हूँ, और मैं आपको दिखाता था भी पहले दस हज़ार से ट्रेडिंग करता था ना जब दिखाता था, अभी पाँच हज़ार से ट्रेडिंग नहीं कर रहा हूँ इसलिए दिखाता नहीं हूँ। इसका मतलब ये नहीं कि मैं करता नहीं हूँ, करता हूँ। अब बात आती है निफ्टी की। देखो HDFC bank, bank की निफ्टी थोड़ा सा मुझे अच्छा लगता है निफ्टी के कंपेयर में। निफ्टी में पचास कंपनियां हैं तो वहाँ पर थोड़ा सा अझल जाता हूँ मैं। पचास कंपनियों में से मान के चलो यार आपको पाँच छः कंपनियों का एनालिसिस करनी पड़ेगी, लेकिन बैंक निफ्टी में ये झंझट नहीं है। फिन निफ्टी और बैंक निफ्टी में, फिन निफ्टी ठा लो कोई दिक्कत नहीं, बैंक निफ्टी फिन निफ्टी ठा लो, उसमें भी HDFC bank ज़्यादा वेटेज है, समझ रहे हो ना आप।
चलो कोई दिक्कत नहीं, इतना आपको पता चल गया। और काफ़ी ज़्यादा यार देखो, एक तो आपको यहीं से अपनी जो भी है क्या बोलते हैं इसको, हिंट मिल जाएगा, मिल जाएगी कंफर्मेशन HDFC bank. और आप प्राइस एक्शन फॉलो करो, कैंडल फॉलो करो, मार्केट का डेटा फॉलो करो, OI फॉलो करो, ये सारी चीज़ मिलाने के बाद Entry लीजिएगा ना, फिर कैसे देखते हो कैसे आप जो भी है आप Profit नहीं कर पाते। बिल्कुल बड़े आसान तरीके से कर सकते हो। HDFC bank के ऊपर ही डिपेंड नहीं रहना है। और ज़्यादा एक्यूरेसी अगर आपको चाहिए 70 80 90 परसेंट तो HDFC bank तो आपको एनालिसिस करना है। साथ में आप OI भी देखिएगा, प्राइस एक्शन भी देखिएगा, कैंडल भी देखिएगा, है ना, काफ़ी चीज़ देखिएगा, सपोर्ट रेसिस्टेंस भी देखिएगा, सारी चीज़ें मिलाने के बाद बढ़िया Entry होगी एकदम, मज़ा आएगा एकदम। चलो कोई दिक्कत नहीं है। अब हम किस पे चलते हैं, अब हम चलते हैं अपनी निफ्टी पर। निफ्टी का थोड़ा सा मैं आपको दिखा देता हूँ, निफ्टी का भी दिखाना ज़रूरी है। तो यहाँ पर अगर मैं निफ्टी पे दिखाऊँ तो निफ्टी में देखो HDFC bank भी आता है, यहाँ पर ये सारी मतलब जो भी है Kotak bank, Kotak bank, Asian payment, जो भी बड़ी कंपनियां हैं ना, देश की 50 बड़ी कंपनियां हैं, वो निफ्टी 50 में आती है। अब सबसे ज़्यादा वेटेज किसका है, सबसे ज़्यादा वेटेज है रिलायंस का। रिलायंस का सबसे ज़्यादा निफ्टी में वेटेज है। तो अगर मैं रिलायंस को यहाँ पर रिलायंस के चार्ट को देखता हूँ तो रिलायंस का चार्ट कुछ इस तरीके से वर्क कर रहा है 15 मिनट के टाइम फ्रेम में, आप देख भी सकते हैं। निफ्टी का थोड़ा सा दिक्कत है, निफ्टी में मैं थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाता हूँ, लेकिन हाँ निफ्टी थोड़ा बहुत काम करती है, रिलायंस में थोड़ा बहुत चल जाएगा, क्योंकि निफ्टी में 50 कंपनियां हैं ना, तो थोड़ा सा बढ़ रहा है उनमें वो वेटेज इतना ज़्यादा नहीं है। रिलायंस में से सबसे ज़्यादा रिलायंस का है, लेकिन बढ़ रहा है। अब बैंक निफ्टी में तो 12 ही बैंक है, और सबसे ज़्यादा HDFC bank और SBI जो ऐसी ऐसे बैंक है इनमें है, तो ज़्यादा से ज़्यादा दो बैंक एनालिसिस कर लेते हैं, लेकिन निफ्टी में दिक्कत यही है। लेकिन फिर भी कोई दिक्कत नहीं, रिलायंस काम कर देता है, आपको Entry और Exit दिला देता है। चलो अब मैं देखता हूँ यहाँ पर रिलायंस का चार्ट, ये वाला रिलायंस का चार्ट है, 15 मिनट का चार्ट फ्रेम है दोनों। अब यहाँ पर हमें फर्स्ट कैंडल देखनी है कि फर्स्ट कैंडल में क्या हुआ है। दोनों चार्ट आपने ओपन कर लिए हैं, निफ्टी का और रिलायंस का। अब रिलायंस में मुझे क्या दिख रहा है, रिलायंस भी गैप डाउन ओपन हुआ है, निफ्टी भी गैप डाउन ओपन हुई है। अब फर्स्ट कैंडल रिलायंस ने बनाई, निफ्टी ने भी बनाई। यहाँ पर उसके बाद इसने सेकंड कैंडल में अपने लो को नीचे की तरफ क्रॉस कर दिया। सेम यहाँ पर निफ्टी ने फर्स्ट कैंडल बनाई और इसको भी लो को, इसको देखो लो को क्रॉस नहीं कर पाई है। अब देखो यहाँ पर ये इसको लो को क्रॉस नहीं कर पाई है, लेकिन रिलायंस ने लो को क्रॉस कर दिया, कैंडल की क्लोजिंग भी कर दी। सेकंड कैंडल रिलायंस बनाती है यहाँ पर और वो यहाँ तक जाती है और निफ्टी भी यहाँ तक जाती है। लेकिन आपकी Entry यहाँ पर कैसी होगी, Entry के लिए आपको क्या देखना पड़ेगा? रिलायंस में मुझे सेम वही सिस्टम दिख रहा है और निफ्टी में मुझे सेम वही सिस्टम दिख रहा है। तो अब आपको कंफर्मेशन कैसे मिलेगी, उसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको रिलायंस और निफ्टी का जो भी है सपोर्ट चेक करना है कि आसपास कोई सपोर्ट तो नहीं है जहाँ से मार्केट उठ सकती है। सो यहाँ पर आपको निफ्टी में देखना है कि यहाँ पर कोई सपोर्ट वगैरह तो नहीं है। तो यहाँ पर आपको निफ्टी में देखने के लिए आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले थोड़ा सा बड़ा टाइम फ्रेम कर लेना है ताकि आपको पीछे का जो थोड़ा बहुत हिस्सा है वो दिख जाए, कैंडल दिख जाए। तो यहाँ पर मैं कर लेता हूँ और यहाँ पर मुझे क्या दिख रहा है कि यहाँ पर एक मुझे एक सपोर्ट दिख रहा है जहाँ से मार्केट स्विंग बनाने के बाद ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दिया था। कहाँ पर दिख रहा है मैं आपको लेवल लगाकर दिखा देता हूँ। अगर आप जोन लगाओगे तो अच्छा रहेगा। मैं आपको पहले हॉरिजॉन्टल लाइन लगा के दिखा देता हूँ, क्योंकि ये आपको पता होना चाहिए ये लेवल। तो ये वाला जो लेवल है वो ये वाला लेवल है, ये वाला लेवल है, प्रॉपर ये वाला लेवल है, ठीक है। ये वाला लेवल हमारे लिए सपोर्ट का काम कर रहा है, हमें यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ कि प्रॉपर जो ये लेवल होता है ना, एक जोन होती है, एक रेंज होती है, जोन होती है। उस जोन से मार्केट कहीं से भी ऊपर की तरफ उठ सकती है, वो बायर की जोन होती है। जैसे कि स्पोर्ट है, ये स्पोर्ट का काम कर रहा है, तो ये लेवल एक जोन के मतलब तरह काम करेगा। जैसे कि ऐसा नहीं होता कि मार्केट इसको टच करेगी और तभी ऊपर जाएगी, नहीं, वो आसपास से भी ऊपर जा सकती है। ये एक जोन होता है। तो इसके लिए आपको रेक्टेंगल जो भी है होता है उसको, जैसे कि ये वाला देखो कहाँ, ये वाला रेक्टेंगल, इसको आपको लगाना है रेक्टेंगल को, ये वाला, ये आपके एक जोन क्रिएट कर देगा, बायर की जोन वगैरह। लेकिन मैं अभी यहाँ पर इसी हॉरिजॉन्टल लाइन को लगाने की कोशिश करता हूँ, जो कि ये वाला लेवल हमारे लिए सपोर्ट का काम क्यों करेगा, क्योंकि मार्केट की देखो ऊपर की तरफ गई थी ना, देखो मार्केट ने पहले क्या किया था, यहाँ पर एक दो तीन लगभग चार पाँच दिन तक इस लेवल को टच करके नीचे की तरफ आई थी। देखो टच किया, सेकंड टच किया, यहाँ पर उस इससे मतलब इसको तोड़ ही नहीं पा रही, फिर ये नीचे आ गई, फिर यहाँ पर, फिर ऊपर गई, फिर नीचे आ गई, फिर इसने काफ़ी दिनों के बाद इसको अच्छे तरीके से ऊपर की तरफ ब्रेक किया और यहाँ तक चली गई है। तो ये लेवल हमारे लिए सपोर्ट का काम करेगा और एक रेंज क्रिएट हो गई कहाँ से यहाँ तक की, ये एक जोन क्रिएट हो गया इतना, तो इतना ये बायर की जोन हो गई। सिंपल आपको ये लेवल पहले ही लगा कर रखने हैं, ठीक है ना, ये बात आपको पहले से ही पता होनी चाहिए। अब मैं चलता हूँ 15 मिनट के चार्ट फ्रेम में। अब मैं यहाँ पर 15 मिनट के चार्ट फ्रेम ओपन कर लेता हूँ। अब मुझे यहाँ पर क्या दिखाई देता है कि भाई साहब ठीक है, मार्केट तो नीचे जा रही है और भाई साहब रिलायंस भी नीचे की तरफ जा रहा है, रिलायंस भी नीचे की तरफ जा रहा है और ये भी नीचे की तरफ जा रही है, लेकिन यहाँ पर कोई सपोर्ट तो नहीं है आसपास। भाई मैं देखूँ तो यहाँ पर तो बिल्कुल सपोर्ट है, तो यहाँ पर अपनी पुट में Entry कैसे बन सकती है। साथ में आपको ओपन इंटरेस्ट कहाँ दिखेगा, आपको ऑप्शन चैन पे जाना है, साथ में आपको ऑप्शन चैन पर यहाँ पर ओ आई पर क्लिक करना है। तो यहाँ पर हमें सपोर्ट दिख रहा है, तो यहाँ पर हम जो भी है भाई देखो अच्छे तरीके से हम ऑब्जर्व कर रहे होंगे तो यहाँ पर हम Entry नहीं लेंगे। लेवल कौन सा है, 24,700 के आसपास का ये लेवल है मेरे हिसाब से। देखो 24,700 के आसपास, 750 इस तरीके से, ठीक है ना। और मैं यहाँ पर निफ्टी का ऑप्शन चैन मैं यहाँ पर दिखाता हूँ आपको। ये निफ्टी का ऑप्शन चैन है 24,700। अब मुझे यहाँ पर 24,700 पर कुछ नज़र आ रहा है ओ आई, भाई बिल्कुल मुझे यहाँ पर ओ आई नज़र आ रहा है सात सौ, सात सौ पर, जो कि ये लेवल है 24,700, क्योंकि ये एक रेंज बायर की रेंज है। क्यों रेंज है? क्योंकि यहाँ से पहले भी मार्केट यहाँ पर मतलब इसको टच करके नीचे की तरफ आया था और ब्रेक आउट दिया था ऊपर की तरफ। तो ये लेवल हमारे लिए बेसिक अब ये सपोर्ट का काम करेगा। तो यहाँ पर हमें ये लेवल दिख रहा है, कौन सा है ये, चौबीस हज़ार सात सौ का। तो ओ आई भी आपको साथ लेकर चलना है कि ओ आई कितना है चौबीस हज़ार सात सौ पर, लगभग पच्चीस लाख पॉइंट बारह, पच्चीस पॉइंट बारह लाख, सॉरी पच्चीस पॉइंट बारह लाख यहाँ पर ओ आई, और इस तरफ चौबीस लाख पॉइंट चौबीस पॉइंट छत्तीस लाख का ओ आई है। तो यहाँ पर अगर मैं एक चीज़ देखूँ तो ज़्यादा फर्क नहीं है, सेम है, तो सेम है, लेकिन ये लेवल हमारे लिए सपोर्ट का काम कर सकता है। क्यों? क्योंकि एक तो यहाँ पर ओ आई भी ज़्यादा है, सेकंड यहाँ पर पीछे हम सपोर्ट भी देख रहे हैं, है ना। तो यहाँ से मार्केट के नीचे जाने के चांसेस बहुत कम है। तो ये अगर आप पहले ही ये वाले लेवल लगा के रखोगे तो आपको पता चलेगा, अन्यथा आप यहाँ पर पुट में Entry लोगे और ट्रैप हो जाओगे पूरी तरीके से, समझ रहे हो ना आप। इस तरीके से अगर आप काम करोगे काफ़ी चीज़ें मिलाकर तो आप ट्रैप भी कम होंगे और ज़्यादा से ज़्यादा आपको ट्रेड मिलेगी, Profit होगा और लॉस बहुत से मतलब कम से कम होगा, समझ रहे हो ना आप। इस तरीके से अगर आप करोगे जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ, सारी चीज़ें बढ़िया तरह मिले उसके बाद ट्रेड ले। अब यहाँ पर अपनी ट्रेड कॉल में बन सकती है। कॉल में क्यों बन सकती है? क्योंकि एक तो पॉइंट हो गया यहाँ पर सपोर्ट। अब मैं इस कैंडल पर रुक जाता हूँ क्योंकि भाई सपोर्ट है, मैं Entry नहीं लूँगा। तो मुझे सेकंड कैंडल दिखती है कि बढ़िया कैंडल है, एकदम बुलिश कैंडल है, और इंगल्फिंग मतलब इसने इस कैंडल को कब्जा भी लिया है, खा भी गई है पूरा का पूरा। ये एक पैटर्न है इंगल्फिंग जो भी है, ये पहली वाली कैंडल को खा गई है पूरा। तो यहाँ पर हम अपनी एक कॉल में Entry ले सकते हैं बेझिझक, यहाँ आपका स्टॉप लॉस लगाकर। इस, इस जो ये जो कैंडल है ना, फर्स्ट कैंडल, हमने इस कैंडल की क्लोजिंग पर ली है Entry, तो यहाँ पर हम अपनी एक कॉल में Entry ले सकते हैं। स्टॉप लॉस अपना इस कैंडल के लो का रहेगा और टारगेट अपने फर्स्ट यही रहेगा जो कि आज का हाई है। और अच्छा खासा मार्केट ऊपर भी गया था, लगभग सात सौ साठ से अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर आठ सौ बीस तीस चालीस के लगभग, यानी आराम से पचास साठ पॉइंट आपको मिल गए होंगे। Premium price in the money में होगा तो तीस चालीस के लगभग पॉइंट बढ़ गया होगा। यहाँ पर आपकी Entry होती है और ओ आई भी आपको साथ लेके चलना है, कैंडल पैटर्न भी आपको पता होना चाहिए, स्पॉट पर मार्केट है वो भी आपको पता होना चाहिए। तो कैसे आप जो भी गलती कर सकते हो। रिलायंस का अगर मैं चार्ट दिखाऊं तो रिलायंस का भी आपको थोड़ा बहुत यार पता होना चाहिए क्योंकि ये भी आपको ज़रूरी है। अगर आप इसको भी, अरे हाँ ये रहा ना, तो यहाँ पर भी आपको बाद में देखने को मिला भाई रिलायंस में भी एक बढ़िया कैंडल बन गई, तो आप बेझिझक यहाँ पर अपनी Entry ले सकते हो इस कैंडल के बनने के बाद, समझ रहे हो ना आप। और अच्छा खासा Profit के चक्कर में ना रहें, रिस्क मैनेजमेंट फॉलो करें। लाइक अगर एक हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर रहे हैं तो उसका कितना निकालना चाहते हैं, दस परसेंट, दस परसेंट सौ रुपये हो गया। सो सौ रुपये होने के बाद तुरंत अपनी ट्रेड को Exit करें या फिर थोड़ा इंतज़ार करें और असिस्टेंस तक जाने का, या फिर एक काम करें एस एल को ट्रेल करते जाएं ताकि आपको Profit तो बुक हो जाए, लॉस तो ना देखना पड़े आपको। अगर हमारी कोई नेक्स्ट ट्रेड होगी तो वो होगी यहाँ पर, अगर मार्केट फिर से यहाँ पर आती है घूम फिर कर स्पॉट पर, तो यहाँ पर अपनी नेक्स्ट ट्रेड होती है। अब जिससे कि यहाँ पर ये वाली कैंडल बनी थी, एक बढ़िया एक डोजी कैंडल बनी है, बढ़िया एक मतलब दिखा रही है कि यहाँ से बाइंग आ सकती है। तो यहाँ पर ये कितने बजे बनी थी एक बार आ, मुझे ये देखना है कि टाइम ये कितने बजे बनी थी यहाँ पर, क्योंकि तभी पता चलेगा हमें कि क्या है उस कैंडल में, बारह बज के पैंतालीस मिनट पर ये कैंडल की क्लोजिंग हो गई थी बारह पैंतालीस पर, ठीक है ना, बारह पैंतालीस पर इस कैंडल की क्लोजिंग हो गई थी। और यहाँ पर अगर मैं देखूँ कोई बारह पैंतालीस की कोई कैंडल, बारह बज के पैंतालीस मिनट, ये है बारह तीस की और ये है बारह पैंतालीस की, तो सेम कैंडल देखो अच्छे तरीके से यहाँ पर भी कैंडल बनी है और निफ्टी में भी कैंडल बनी है। यहाँ पर देखो निफ्टी ने भी यही पैटर्न बनाया है, इंगल्फिंग इस कैंडल को बिल्कुल खा गई है। स्टॉप लॉस आपका यहाँ पर होगा, इन इस स्विंग के नीचे का स्टॉप लॉस आपका हिट हुआ है नहीं हुआ है। और देखो अच्छा खासा एक स्कैल्पिंग अगर आप करती हो तो अच्छा खासा यहाँ पर आपको मूव मिला है, बिल्कुल मिला है। यहाँ पर आपका जो भी है Exit हो जाता है क्योंकि यहाँ पर असिस्टेंस है और कंफर्मेशन आपको Exit का यहाँ पर मिल ही जाता है। क्योंकि अगर आप देखोगे तो यहाँ पर देखो जो रिलायंस है वो स्विंग बना बनाकर नीचे की तरफ आ रही है, तो आप इसको इस तरीके से ट्रेड लाइन को भी फॉलो कर रही है मार्केट, स्विंग हर स्विंग के नीचे है, तो यहाँ पर ये ट्रेड लाइन भी फॉलो हो रही है। तो काफ़ी चीज़ें आपको देखनी पड़ती है इस कैंडल के बनने के बाद, और इस कैंडल के बनने के बाद आप यहाँ पर अपनी Entry ले सकते हो बेझिझक। स्टॉप लॉस लगाना ज़रूरी है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत ज़्यादा एक्यूरेसी है, अस्सी परसेंट लगभग चांसेस है कि मार्केट ऊपर जाएगा, निफ्टी ऊपर जाएगी, समझ रहे हैं ना आप। बीच बीच में जो ये कैंडल आती है ना, ये तो सिर्फ डराने के लिए है, समझ रहे हो ना आप। स्टॉप लॉस आपका यहाँ पर है, आपको जब तक अपने ट्रेड से Exit नहीं होना, जब तक कि एसएल हिट ना हो जाए। सेकंड, अगर Profit हो रहा है आपके ट्रेड में, आप चाहते हो कि मैं ट्रेड में डटा रहूँ, तो एसएल को ट्रेल कर दे, जैसे कि 10 पॉइंट का लगा रखा है तो उसको 10 से हटाकर 5 पॉइंट का कर दे, और मार्केट ऊपर चली जाए तो 10 पॉइंट का हटाकर जो भी 5 का है उसको जो भी है 0 का कर दे, मतलब कि कम कर दे। अब आपका लॉस तो होगा ही नहीं, क्योंकि आप एवरेज में जितना है वो उतना कॉस्ट बाय कॉस्ट निकल जाओगे जितना आपने इन्वेस्ट किया था। सो इस तरीके से इस माइंड सेट से अगर आप काम करोगे ना तो दिन में 2 ट्रेड आराम से मिल जाएगी। और मॉर्निंग में मैं ट्रेड करूंगा ना तो लाइव देखना, मैं आपको H D F C bank का चार्ट दिखाऊंगा, साथ में ट्रेड लेकर दिखाऊंगा। पाँच कैसे ट्रेडिंग का चैलेंज अपना चल रहा है ना, तो वो अगर आप देखते हो तो उसमें मैं अब यही करने वाला हूँ। बैंक निफ्टी में या फिर फिन निफ्टी में ट्रेडिंग करूँगा तो H D F C bank को आपको दिखाऊंगा चार्ट में किस तरीके से Entry लूँगा, Exit करूँगा, सारा दिखाऊंगा। पर मुझे तो बहुत अच्छा लगता है और मुझे तो अच्छी अच्छी यहाँ पर मिलती है कंफर्मेशन, क्योंकि मज़ा आता है, क्योंकि H D F C bank खुद ब खुद बताता है। रिलायंस थोड़ा सा मैं बोलता हूँ कम बता सकता है, क्योंकि रिलायंस के मतलब निफ्टी में कुछ ज़्यादा कंपनियाँ हैं, इस कारण से थोड़ा सा कंफ्यूज हो सकते हैं। ज़्यादा एकदम हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी नहीं मिलेगी, लेकिन आपको काफ़ी चीज़ें मिलानी है, उसके साथ आपको ट्रेड लेनी है। सही Entry और Exit करना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। सो, काफ़ी कुछ आप चीज़ें आपने सीखी होगी, मज़ा आया होगा। तो यार आप एक परसेंट एक थोड़ा बहुत कुछ सीखे हो ना तो लाइक कर दीजिएगा वीडियो को और शेयर ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि अगर ये बात किसी को नहीं पता तो शायद वो लॉस करे, है ना। सो, ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पज़ के लिए थी, कोई रिकमेंडेशन नहीं है कि आप इसी तरीके से ट्रेडिंग करें। देखो भाई ये मेरा सेटअप है, मुझे अच्छा लगता है एंड काफ़ी ज़्यादा ट्रेडर का ये सेटअप है, काफ़ी ज़्यादा ट्रेडर इसी तरीके से ट्रेडिंग करते हैं, प्राइस एक्शन को फॉलो करते हैं, कैंडलस्टिक पैटर्न को यूज़ करते हैं, ओआई को भी यूज़ करते हैं, सपोर्ट रेसिस्टेंस को भी यूज़ करते हैं, है ना। साथ में जो जिनका वेटेज है स्टॉक का वो भी लेकर चलते हैं।
तो इतनी सारी चीज़ें जब मिल जाएंगी ना तो आप ट्रैप कम होंगे और Entry आपको ज़्यादा मिलेगी, ज़्यादा से ज़्यादा ट्रेड मिलेगी, है ना। सो समझ रहे होंगे आप। देखो Angel One का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इससे आप पैसे कैसे कमा सकते हैं, आपको ना यहाँ पर Angel One में रेफर का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर देख सकते हो रेफर का, रेफर एंड अर्न। यहाँ पर आपको पाँच सौ पाँच सौ रुपये मिलते हैं एक रेफर का। जैसे कि अभी मुझे यहाँ पर तीन सौ रुपये मिल रहा है, यानी मैं एक रेफर करूँगा तो तीन सौ रुपये मिलेंगे। तो इसलिए डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ से डाउनलोड करना ज़रूरी है, क्योंकि तभी ये जो भी है आपका जो भी ये प्रोग्राम <laughs> जो भी आपको मिलने वाला है। लगभग मैं यहाँ से इकहत्तर सौ रुपये कमा चुका हूँ, है ना। आप देख सकते हैं रेफर रिवार्ड आप, ठीक है ना। तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा और अच्छे तरीके से आप इसमें अपने ट्रेडिंग भी कर सकते हैं और जो भी है रेफर करके पैसे भी कमा सकते हैं। तो हर तरीके से पैसे आप कमा सकते हैं। ज़्यादा ज़रूरी नहीं है, जब आपका मन करे जब आप कर लेना है, कोई दिक्कत नहीं है। डिस्क्रिप्शन में या फिर कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा, है ना। तो बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। जय श्री कृष्णा सभी को, bye bye, tata, see you.